CURRENT AFFAIRS के एक हज़ार सलेक्टेड रामबाण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे, जो आपके REET के लिए रामबाण रहने वाले हैं, HIGH COURT LDC के लिए रामबाण रहने वाले हैं। सिलेक्टेड एक हज़ार क्वेश्चंस। REET की भी बात करें, अगर स्टूडेंट अच्छे से कवर करता है तो ये एक हज़ार क्वेश्चंस हैं, इनकी लैंग्वेज इसी तरह से तैयार की गई है कि ये एक हज़ार प्रश्न आपके तीन चार दिन भी आप इनको अच्छे से लेकर बैठोगे, एक हज़ार निकाल लोगे। मतलब स्टूडेंट अगर ढंग से अच्छे से बैठा है तो दो दिन में भी इनको सारों को निकाल सकता है, क्योंकि ये वन लाइनर क्वेश्चंस हैं। एक हज़ार सलेक्टेड वन लाइनर क्वेश्चंस हैं जो आपके REET के लिए, HIGH COURT LDC के लिए रामबाण रहने वाले हैं। हम बात करें, इसमें हमने बजट भी इंक्लूड कर दिया, सेंटर वाला जो बजट आया है वो भी इंक्लूड किया है, बाकी जितनी भी योजनाएं हो गई, नोबेल पुरस्कार से संबंधित क्वेश्चन पूछ लेते हैं, जितने भी पुरस्कार हैं उनसे संबंधित सारा सब कुछ इसमें ऐड किया है, थोड़े एक्स्ट्रा फैक्ट भी जोड़े गए हैं। तो जो REET की तैयारी कर रहे हैं, HIGH COURT LDC की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये रामबाण रहने वाली है। इसके बारे में थोड़ा सा मैं डिटेल से आपको बता देता हूँ बुक के बारे में। जैसे बुक की बात करें, आपको मार्केट में आरबीडी DENIL CLASSES के नाम से बुक मिल जाएगी, करंट अफेयर टॉप एक हज़ार प्रश्नों की बुक मिल जाएगी। वैसे भी आप मार्केट में जाओगे तो शॉप वाले आपको खुद ही बता देंगे, जो भी नंबर वन पे चल रही है वो DENIL CLASSES की ही करंट अफेयर की बुक चल रही है, ये तो शॉप वाले भी आपको बता देंगे। केवल पचास रुपये की ये बुक है, वन लाइनर क्वेश्चन है इसमें, आपको स्टार्टिंग में मिल जाएगा। ईओ आर ओ REET सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। एक हज़ार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय राजस्थान सारा सब कुछ इसमें कवर किया गया है। और हम प्रश्नों की लैंग्वेज की बात करें, काफ़ी आसान लैंग्वेज इसमें प्रश्नों की ली गई है। जैसे आपको मैं बताता हूं, जैसे पहला ही प्रश्न है इसका कि इक्कीस जुलाई दो हज़ार बाईस को कौन भारत की व्यक्तिगत रूप से पंद्रहवीं राष्ट्रपति चुनी गई? द्रौपदी मुर्मू चुनी गई। ये भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति एवं दूसरी महिला राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को शपथ किसने दिलाई? एन वी रमन्ना ने दिलाई। मतलब एक प्रश्न में ही तीन चार प्रश्न कवर कर दिए कि क्या क्या यहाँ से पूछा जा सकता है। ऐसे ही जैसे अगला प्रश्न देखो कि वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ हैं। ये भी बताया गया है कि ये पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं, क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है। इससे अगला प्रश्न है कि ग्यारह अगस्त दो हज़ार बाईस को उपराष्ट्रपति पद की शपथ लेने वाले जगदीप धनखड़ का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? झुंझुनू जिले से हैं। जगदीप धनखड़ जो अभी वर्तमान में उपराष्ट्रपति हैं, पूछ ले इनका संबंध किस जिले से है? राजस्थान से है, इंपॉर्टेंट है तो राजस्थान के झुंझुनू जिले से हैं।
भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा बना? लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश का रानीपुर टाइगर रिजर्व बना। एक्स्ट्रा फैक्ट में लिखा हुआ है कि राजस्थान का रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व बावनवा टाइगर रिजर्व बना है। इस तरह यहाँ से सारे प्रश्न सिलेक्टेड प्रश्न हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। जब आप इनको पढ़ने लगोगे आप खुद ही समझ जाओगे कि इन प्रश्नों को तैयार करने में कितनी मेहनत लगी होगी। उसी हिसाब से सारे प्रश्न तैयार किए गए हैं। जैसे अगला प्रश्न आपको बताता हूँ, केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने कहाँ पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 131वीं जयंती पर 70 फीट ऊंची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ नॉलेज का अनावरण किया? कहाँ पर किया? लातूर महाराष्ट्र में किया, लातूर महाराष्ट्र में किया। और एक्स्ट्रा फैक्ट में दे रखा है कि 14 अप्रैल 2022 को बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 131वीं जयंती मनाई गई। एक्स्ट्रा फैक्ट दे रखा है, मतलब सारे प्रश्न आपको एक नंबर प्रश्न मिलने वाले हैं, शानदार एग्जाम में बनने वाले प्रश्न आपको मिलने वाले हैं। जैसे अगला प्रश्न हम बात करें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कहां पर जैनाचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज की 151वीं जयंती के उपलक्ष्य में शांति प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ पीस का अनावरण किया। इंपॉर्टेंट इसलिए है कि हमारे राजस्थान में ही किया है, पाली राजस्थान में ही किया है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये प्रश्न, आपको ध्यान रखना है। और इसके जो अगला प्रश्न है काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न, एग्जाम में बनने वाला, एग्जाम में छपने वाला प्रश्न, राजस्थान के राजसमंद जिले में तीन सौ उनहत्तर फीट ऊंची विश्व की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा जिसका लोकार्पण 29 अक्टूबर 2022 को किया गया, नाम क्या है उसका? विश्वास स्वरूपम नाम है। क्या नाम है? विश्वास स्वरूपम नाम है उसका। तो काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न ये बन जाता है। ऐसे अगला प्रश्न आपके बात करें कि बेंगलुरु के संस्थापक नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा जिसका अनावरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया, नाम क्या है उसका? स्टैच्यू ऑफ प्रोस्पेरिटी नाम है। क्या नाम है? स्टैच्यू ऑफ प्रोस्पेरिटी नाम है। अगला प्रश्न की बात करें, बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 में टोक्यो जापान में हुआ, जिसमें सर्वाधिक पदक अमेरिका ने जीते। आगे पूछा गया है कि तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024 में कहाँ होगा? 2024 में तो पेरिस फ्रांस में होगा, पेरिस फ्रांस में होगा। और आगे लिखा हुआ है कि चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2028 लॉस एंजल्स अमेरिका में, पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2032 ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा। तो मतलब सारे फैक्ट के साथ, अच्छी अच्छी डिटेल के साथ ये तैयार किए गए हैं। देखो ये जब आप बुक लेकर आओगे, बुक से जब आप पढ़ोगे, कम समय में आपके याद हो जाएंगे।
तो जो REET की तैयारी कर रहे हैं, कोर्ट एलडीसी की तैयारी कर रहे हैं, फटाफट ये एक हज़ार प्रश्न है, अच्छे से इनको रटो, अच्छे से इनको तैयार करो, कम समय में तैयार हो जाएंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा मैटर इस तरह से इसमें तैयार किया गया है। ऑप्शन देना, ऑप्शन काफ़ी सारे पेजेज भर जाना, उसमें क्या होता है स्टूडेंट को टाइम काफ़ी लग जाता है, इसलिए सेलेक्टेड एक हज़ार प्रश्न आपके लिए तैयार किए गए हैं। इनको अच्छे से आप इनको फोकस करो, अच्छे से तैयार करो। मतलब दो दिन में भी आप चाहोगे तो इनको कवर कर दोगे, दो दिन में कवर कर लो, अगले दो दिन सारा रिवीजन कर लो, इतने में ये तैयार हो जाएंगे। मतलब अच्छा खासा आपके पास जीके वाला पोर्शन, CURRENT AFFAIRS वाला पोर्शन तैयार हो जाएगा। तो पूरे राजस्थान में ये बुक आपको पूरे राजस्थान में आपके नज़दीकी बुक स्टोर पर ये बुक अवेलेबल हो जाएगी, मिल जाएगी। अभी कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि सर हमारे आसपास बुक नहीं मिल रही। देखो दो ही रीज़न है नहीं मिलने के। पहली बात करें कि या तो उनके पास अवेलेबल नहीं होगी, वो कंपटीशन एग्जाम की बुक नहीं मंगवाते होंगे, आप उनको बोल दोगे मंगवा देंगे, या ऐसा होगा कि उनके पास ये बुक आ चुकी है और ये पूरी बिक चुकी है, तो अगली बार आएगी तब आप उनसे ले लें, पहले कॉन्टैक्ट उनसे आप रख लें, उनको बता दें कि ये बुक है, वो आप नॉलेज दे देंगे, जानकारी दे देंगे कि हाँ आपके लिए मंगवा दी जाएगी। तो पूरे राजस्थान में ये अवेलेबल है। HIGH COURT LDC के लिए पूरे राजस्थान में टॉप पंद्रह मॉडल पेपर भी निकाले हुए हैं, वो आप ले सकते हैं। तो ये जो अंतिम समय में जो आप अच्छे से पढ़ लोगे तब आप सिलेक्शन ले जाओगे। रणनीति सटीक और सही, मतलब सिलेक्शन पक्का, तो अच्छी रणनीति से चलोगे हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, सिलेक्शन आप ले जाओगे। तो जल्द आप परचेज करें, अच्छे से इनको तैयार करें। एग्जाम में आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्न आपके लिए तैयार किए हैं। आप दोस्तों इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करें तो ताकि सभी को नॉलेज मिले। जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, लाइक करें। अगर आप Denil Classes यूट्यूब चैनल पे नए हो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए वो आपको तुरंत मिले। इसी तरह की न्यू अपडेट मैं Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पे भी देता रहता हूं, तो आप Denil Classes का टेलीग्राम चैनल भी ज़रूर ज्वाइन करें। धन्यवाद।